Student, now we are moving further. एक हमने पढ़ लिया था power sharing among executive, judiciary and legislator. Now we are studying about power sharing at different level. जो मैंने कहा कि डिफरेंट लेवल पे central government, state government and local self government. Local self government में आपके क्या आते हैं, पंचायत, म्यूनसिपैलिटीज़, ठीक है ना, ये सारे आ जाते हैं। तो ये भी एक डिफरेंट लेवल पे पावर शेयरिंग होती है। सेंट्रल गवर्नमेंट अपने राइट्स कुछ रखती है, उसके बाद कुछ इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, कुछ राइट सेंट्रल गवर्नमेंट के हैं, कुछ स्टेट गवर्नमेंट का जुडिक्शन है। जुडिक्शन मतलब अधिकार क्षेत्र, अधिकार क्षेत्र समझे ना, जैसे सपोज आप टेंथ के किसी सेक्शन के मॉनिटर हैं तो आपका जुडिक्शन आपकी वो क्लास है, टेंथ बी, अगर टेंथ बी के मॉनिटर है टेंथ बी आपका जुडिक्शन है, टेंथ सी के मॉनिटर है टेंथ सी आपका जुडिक्शन है, टेंथ ए के मॉनिटर है टेंथ ए आपका जुडिक्शन है। ऐसे ही हर किसी का अपना अपना अधिकार क्षेत्र होता है जहाँ पे वो उसको जो है एम्फसाइज करता है। ओके, नाउ अब देखिए इंडिया की अगर हम बात करें, अंडर द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया, जो different level of the power sharing है उसके लिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में तीन लिस्ट बनी हुई है, तीन लिस्ट बनी हुई है। पहली है आपकी यूनियन लिस्ट, जिसमें वो सारी चीज़ें जिस पे राइट किसको होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट का। दूसरा है स्टेट लिस्ट, वो सारी चीज़ें उसमें हैं जिसमें जुडिक्शन किसका होगा, स्टेट का। और तीसरी है कॉन्करेंट लिस्ट, जिसमें जो राइट होगा वो सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट सब का होगा, ठीक है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन होता है पावर का सेंट्रल, स्टेट और लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में। और जैसे एक एग्जांपल मैं दूंगा आपको, यूनियन लिस्ट का एग्जांपल है defence, Indian army, central government उसको देखेगी, ठीक है। देन दूसरा अगर आप स्टेट लिस्ट का एक एग्जांपल मैं आपको देना चाहूँ, transport, that is roadways transport, तो उत्तराखंड परिवहन निगम, उत्तर प्रदेश परिवहन निगम, ठीक है। एंड लोकल का आपका जो आपके वन पंचायत की जो रेवेन्यू आता है वो लोकल का आता है, तो वो उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया गया जिससे कॉन्फ्लिक्ट ना हो आपस में, ठीक है। तो अब आता है power sharing among different social group, ठीक है। अब under this arrangement government and administrative give space to the diverse social group. In this way minority community get a fair share in power. कुछ सोशल ग्रुप को पावर देती है, माइनॉरिटीज़ अपने इंस्टीट्यूशन चला सकते हैं, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। नेक्स्ट आता है आपका power sharing among political parties. अब देखो एक ही पार्टी का रूल नहीं है हमारे यहाँ, बीजेपी होती है कभी पावर में, कभी कांग्रेस होती है, कभी कोई और होती है। अब देखिए in democracy different parties compete to come to power. सबका एक ही होता है कि इलेक्शन लड़ती हैं हम, हमारी सरकार बने। In case of no party get majority then two or more parties form an alliance. दो एक से ज़्यादा पार्टी मिलती है तो उसको हम कहते हैं कोलेशन गवर्नमेंट। तो ये पावर शेयरिंग यहाँ पे किसमें हो रही है, among political parties, pressure group and the different movement. एक मूवमेंट का आपको एग्जाम्पल दो, अन्ना मूवमेंट चली थी, उसके बाद केजरीवाल की पार्टी आम आदमी पार्टी इमर्ज हो गई थी, ठीक है। तो ये इसका जस्ट एक क्या है, एग्जाम्पल है। Now two example of power sharing जो हम मैंने कहा इस चैप्टर के इसमें हम पढ़े हैं बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में, बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में। अब हम डिस्कस करते हैं बेल्जियम, किसके बारे में डिस्कस करते हैं, बेल्जियम। अब बेल्जियम की क्या था देखिए बेटा, बेल्जियम जो है is a federal monarchy in western Europe, ठीक है। And it is founding member of the European Union, आपने सुना होगा यूरोपियन यूनियन, और उसका हेडक्वार्टर भी बेल्जियम में ही है। और नाटो जो है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये अमेरिका के uh, जो है लीडरशिप में एक जो है एक ऑर्गेनाइजेशन है जो डिफेंस स्ट्रेटजीज, डिफेंस और स्ट्रेटेजिक टाइप के उस पर बना हुआ है। और बेल्जियम लगभग जो हमारा हरियाणा स्टेट है उसके बराबर इसका क्या है, एरिया है। ओके, अब बेल्जियम में का इथनिक कंपोजिशन देखिए, इथनिक समझ रहे हैं ना, based on the particular that shared culture and ethnography पे जो उनका कंपोजिशन देखिए, बेल्जियम में 59% क्या है डच स्पीकर्स, 40% क्या है फ्रेंच स्पीकर्स और 1% क्या है जर्मन स्पीकर। अब देखिए इनकी कल्चरल डाइवर्सिटी कितनी ज़्यादा है, सोशल डाइवर्सिटी, कल्चरल डाइवर्सिटी कितनी ज़्यादा है। <coughs> ओके, अब जो ब्रसेल्स है, जो आपकी बेल्जियम की जो कैपिटल है, वहाँ पे 20% डच स्पीकर है, बाकी 80% फ्रेंच स्पीकर है। यानी कि राजधानी में फ्रेंच स्पीकर डोमिनेंट है, अदर ऑल ओवर कंट्री में डच स्पीकर डोमिनेंट है। तो इसमें इनमें आपस में कॉन्फ्लिक्ट होने तय थे। अब क्या हुआ देखिए, बेल्जियम को लगा कि ऐसे कॉन्फ्लिक्ट होंगे तो पावर शेयरिंग जरूरी है, जिससे कि डच स्पीकर को भी प्रॉब्लम नहीं हो, फ्रेंच स्पीकर को भी प्रॉब्लम नहीं हो और एक परसेंट जो जर्मन स्पीकर हैं उनको भी प्रॉब्लम नहीं हो। तो बेल्जियम ने क्या नुस्खा निकाला देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेल्जियम डिनोट करते रहेगा, very important term in term view keeping view of your board examination. Okay, constitution of Belgium state that the number of Dutch and French speaking minister shall be equal in central government, बराबर होंगे डच स्पीकिंग भी फ्रेंच स्पीकिंग भी। Okay, then many power of central government have been given to the state government, दे दी भाई। Then Brussels have a separate government in which each party have the equal representation. अब जो उनकी कैपिटल सिटी है वहाँ पे सेपरेट गवर्नमेंट होगी जहाँ पे दोनों कम्युनिटीज़ को इक्वल रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा। And the most important the fourth one देखिए, the there is a third kind of uh, government, there is a third kind of government called community government which is elected by the people belonging to one language community. German वाले जर्मन स्पीकिंग बनाएंगे और डच डच स्पीकिंग वाले डच स्पीकिंग बनाएंगे, फ्रेंच स्पीकिंग वाले फ्रेंच स्पीकिंग। तो सबको राइट मिल गई, सबको पावर मिल गई। बेल्जियम में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुआ और बेल्जियम इतना डेवलप हुआ कि ब्रुसेल्स उसकी कैपिटल को नाटो का भी हेडक्वार्टर बनाया गया, यूनियन यूरोपियन यूनियन का भी हेडक्वार्टर बनाया गया, वहाँ पे कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुआ। ओके, नेक्स्ट आता है श्रीलंका। ओके, नेक्स्ट क्या आता है श्रीलंका, इसके बारे में हम नेक्स्ट में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching, stay safe, enjoy learning, thank you बेटे।